प्रिय छात्रों, आप सभी का स्वागत है कक्षा दसवीं NCERT गणित विषय के अध्याय दो बहुपद के अंतर्गत प्रश्नावली 2.2 का पहले का पांचवा प्रश्न का आज हम अध्ययन करेंगे। इसके अनुसार टी की घात दो ऋण पंद्रह यहाँ पे हमें ज्ञात है, जिसके हमें शून्य ज्ञात करना है और इसकी सत्यता की जांच भी करनी है। कक्षा आठवीं में आपने एक सूत्र पढ़ा होगा जिसके अनुसार ए की घात दो ऋण बी की घात दो, ये एक सर्वसमिका थी, एक प्लस बी एक कोष्टक में और दूसरे कोष्टक में ए माइनस बी। अब इसके बाद इसको हम इस तरीके से यदि लिख लें, करनी पंद्रह की घात दो लिखें तो प्रश्न में कोई अंतर नहीं आएगा। और इस तरीके से एक कोष्टक में टी धन करनी पंद्रह और दूसरे कोष्टक में टी ऋण करनी पंद्रह लिख देंगे, जो कि सर्वसमिका के अनुसार होगा। अब हम शून्य ज्ञात करते हैं, इसके लिए हम दोनों गुणनखंड को शून्य के बराबर रख दें। टी धन करनी पंद्रह बराबर शून्य, टी ऋण करनी पंद्रह बराबर शून्य। इसके आधार पे हम टी का मान ज्ञात कर लें, पक्षांतर करके ऋण करनी पंद्रह प्राप्त होगा और दूसरा मान हमें धन करनी पंद्रह के बराबर प्राप्त होगा। अब हम जांच करते हैं और यहाँ पे शून्य का योगफल अल्फा धन बीटा के अनुसार करनी पंद्रह धन ऋण करनी पंद्रह दोनों का हम योग करेंगे तो ये शून्य के बराबर हमें प्राप्त हो जाएगा कैंसिल होने पर। इसको हम शून्य बटा एक लिख सकते हैं। अब हम हमारे बहुपद पर ध्यान देते हैं कि हमारा बहुपद क्या था। यहाँ शून्य अर्थात टी का गुणन गुणांक होगा और एक टी की घात दो का गुणांक होगा। आप शून्यकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा अर्थात करनी पंद्रह में हम गुणा करेंगे ऋण करनी पंद्रह का, तो ये ऋण पंद्रह के बराबर प्राप्त होगा। इसे हम ऋण पंद्रह बटे एक लिखें तब ये हमारा ऋण पंद्रह आप बहुपद के अनुसार लिखेंगे, अचर पद है और एक टी की घात दो का गुणांक है। इस प्रकार से हम जांच कर लेंगे। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। धन्यवाद।